Hello everyone, welcome to Vedemy. स्वागत है आपका Vedemy के यूट्यूब चैनल पे। तो जैसा कि आपको पता हो, GATE एग्जाम बहुत पास आ चुका है। अब मोटा मोटी दो महीने बचे हैं GATE के एग्जाम के लिए। बहुत लोग अब इस GATE के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे और प्रिपरेशन अपनी तेजी से स्टार्ट भी कर चुके होंगे। इस वीडियो में बात करूंगा कुछ GATE के क्वेश्चन टाइप के बारे में। जैसा कि बहुत लोगों को पता होगा कि GATE में कुछ तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो पहला एमसीक्यू, दूसरा MSQ और तीसरा NAT। MCQ, MSQ, NAT, इसमें बहुत बच्चों को कंफ्यूजन होता है आखिर किस टाइप के क्वेश्चन, इनको कैसे अटेम्प्ट करना है। मैं पहले बता दूं कि जो एमसीक्यू और NAT है, 2000 GATE GATE 2020 तक सिर्फ एमसीक्यू और NAT टाइप के क्वेश्चंस आते थे। GATE 2021 में एक नए टाइप का क्वेश्चन इंट्रोड्यूस किया गया, MSQ। बात कर लेते हैं इनके डिफरेंस के बारे में। तो एमसीक्यू का मतलब होता है इसमें सिर्फ एक करेक्ट ऑप्शन होगा, बाकी तीन इनकरेक्ट होंगे। सिर्फ चार ऑप्शंस में सिर्फ एक करेक्ट होगा, बाकी तीन इनकरेक्ट होंगे। इसमें अगर एक मार्क्स का क्वेश्चन है तो आपको वन मार्क्स मिलेगा सही होने पे, और अगर आपने गलत किया तो इसमें पॉइंट थ्री थ्री कट जाएगा। और वही क्वेश्चन अगर ये दो मार्क्स का है तो आपको टोटल टू मार्क्स मिलेंगे, अगर आपने गलत किया तो पॉइंट सिक्स सिक्स मार्क्स कट जाएंगे। तो मैं पहले बात कर रहा हूं एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस के बारे में। तो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस में चार ऑप्शंस में सिर्फ एक करेक्ट होता है, बाकी तीन इनकरेक्ट होते हैं। इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है। अगर एक मार्क्स से क्वेश्चन का आपने सही किया है तो आपको एक मार्क्स मिलेंगे, अगर आपने गलत किया है तो आप पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स कट जाएंगे। और जो दो मार्क्स से क्वेश्चन होंगे उसमें आपको दो मार्क्स मिलेंगे, और अगर आपने गलत किया तो पॉइंट सिक्स सिक्स मार्क्स कट जाएंगे। बात कर लेते हैं एमएसक्यू। सेकंड टाइप का क्वेश्चन है एमएसक्यू। इसमें चारों ऑप्शंस में हो सकता एक से ज्यादा करेक्ट होंगे। हो सकता है कि एक ही करेक्ट हो, हो सकता है कि दो करेक्ट हो, हो सकता है तीन करेक्ट हो, हो सकता है चारों के चारों करेक्ट हो, हू नोस। तो इसमें यह रह कि एक से एक या एक से ज्यादा क्वेश्चन करेक्ट होंगे। जितने करेक्ट ऑप्शंस होंगे उतने आप करेक्ट करेंगे तभी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। अगर किसी को किसी क्वेश्चन में मान लेते हैं तीन ऑप्शन करेक्ट है, अगर अगर आपने दो ही को टिक किया है तो आपको कोई मार्क्स नहीं मिलेगा, जीरो मिलेगा। अगर किसी क्वेश्चन में तीन के तीन आंसर सही हैं, अगर आपको तीन को तीन अटेम्प्ट करते हैं तभी आपको फुल मिक्स मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने एक भी कोई छोड़ दिया तो आपको कुछ नहीं मिलेगा, इसमें कोई पार्शियल मार्किंग नहीं। ये सोचे कि आपको कुछ मार्क्स मिल जाएगा तो कोई मार्क्स नहीं मिलेगा। अच्छी बात है कि इसमें टोटल एक और मार्क जो निगेटिव मार्किंग नहीं है।
इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर आपने जितने ऑप्शन करेक्ट हैं तीनों सारे के सारे आपने करेक्ट किए आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे, इनकरेक्ट किए तो आपको जीरो मिलेगा। तो समझ में आया एमएस, एमएसक्यू? मतलब एमएसक्यू का मतलब है कि चार में से एक हो सकता है एक ऑप्शन करेक्ट हो, दो ऑप्शन करेक्ट हो, तीन ऑप्शन करेक्ट हो, चार के चारों करेक्ट हो, जितने ऑप्शन करेक्ट हैं सारे के सारे आपको मार्क अटेम्प्ट करना है। अगर तीन आप सही हैं तो तीनों करेक्ट करेंगे तभी आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने दो ही सेलेक्ट किया तो कोई मार्क्स नहीं मिलेगा, जीरो मिलेगा। नेक्स्ट है एनएटी, न्यूमेरिकल आंसर टाइप। इसमें क्या होता है, इसमें आपके पास एक बॉक्स होगा, इसमें आपको जो न्यूमेरिकल का आंसर है उसको फिल करना होगा और जितने डेसिमल डिजिट तक बोला है उतने डेसिमल डिजिट तक। फॉर एग्जाम्पल किसी क्वेश्चन में आया, उस उन ब्रैकेट में लिखा रहेगा कि अप टू टू डेसिमल पॉइंट्स। तो अगर आपका आंसर फॉर एग्जाम्पल किसी क्वेश्चन का आंसर 2.838 आ रहा है तो आपको, और लेकिन उन्होंने बोला कि सिर्फ दो डेसिमल डिजिट, तो इसको आपको राउंड ऑफ करना पड़ेगा, तो आपको यहाँ पे 2.84 आंसर फिल करना पड़ेगा। राउंड ऑफ को पता होगा, अगर 5 से कम होगा तो नंबर एज इट इज रहता है, अगर 5 या 5 उससे ज्यादा होता है तो ये नंबर इसमें प्लस वन हो जाता है। तो फिर से बता दूं, एमसीक्यू, एमसीक्यू में चार में से सिर्फ एक ही करेक्ट होगा। क्या, क्या चार में से सिर्फ एक ही करेक्ट होगा, इसमें निगेटिव मार्किंग होगी। एमएसक्यू इसमें एक या एक से ज्यादा सही हो सकते हैं, आपको सारे करेक्ट करने पड़ेंगे, लेकिन इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, पूरे पूरे नंबर मिलेंगे, कोई पार्शियल मार्किंग नहीं है। अगर आपने एक भी छोड़ दिया, एक भी ऑप्शन जो करेक्ट है छोड़ दिया तो जीरो मिलेगा। एनएटी में आपको न्यूमेरिकल आंसर फिल करने पड़ेंगे, जो भी आपका न्यूमेरिकल आंसर है, इसमें भी कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। समझ में आ गया? अब बात आती है आप कैसे पहचाने। बहुत आसान तरीका है, ड्यूरिंग टेस्ट के टेस्ट में कैसे आप पहचान सकते हैं। अभी मैं एक मॉक टेस्ट भी लेके दिखाऊंगा कैसे आप इनको पहचान सकते हैं। तो पहचानने का सबसे तरीका, जो, जो टेस्ट आप अटेम्प्ट करेंगे उसमें राइट आपके लेफ्ट साइड में ऊपर लिखा रहेगा कि ये क्वेश्चन एम एस एमसीक्यू है, कि एमएसक्यू है या एनएटी है, ऊपर लिखा रहेगा। जो एमसीक्यू आएगा उसमें ऑप्शंस आपके रेडियो बटन के टाइप में होंगे। एमसीक्यू में यहाँ आपके ऑप्शंस होंगे, इसमें कोई एक सेलेक्ट करना पड़ेगा। एमएसक्यू में जो ऑप्शंस होंगे उसमें ये स्क्वायर ब्रैकेट बॉक्सेस रहेंगे, और जो एनएटी होंगे उसमें बस एक फिलिंग द ब्लॉक टाइप का बॉक्स रहेगा। समझ में आया? तो एमसीक्यू में आपके पास रेडियो कुछ सर्कुलर बटन्स या रेडियो बटन्स में बोलते हैं, इसमें कोई एक सेलेक्ट करना पड़ेगा। एमएसक्यू में जितने सही है उतने सेलेक्ट करने पड़ेंगे, और एनएटी में आपको आंसर फिल करना पड़ेगा।
अब चलिए एक मॉक टेस्ट लेके दिखाते हैं कैसे आपको इसको पहचानना है। सो, अभी आईसी बेंगलोर ने अपना कोई मॉक टेस्ट रिलीज नहीं किया। मैं पिछली बार जो आईआईटी खड़गपुर ने पेपर कराया था उसका मैं एक मॉक टेस्ट दिखा रहा हूँ। आप मॉक टेस्ट देने के लिए गे, GATE आईआईटी खड़गपुर के वेबसाइट पर जा सकते हैं, आपको वहाँ पे मॉक टेस्ट मिल जाएगा। तो इसमें मैं एक एक्सेल का पेपर लेके दिखा रहा हूँ। कुछ इंस्ट्रक्शन जो ये जो GATE का एग्जाम होगा तो आ, बिल्कुल इसी तरह होगा, तो आप इसको प्रैक्टिस करने के लिए आप यहाँ अटेम्प्ट भी कर सकते हैं। बाकी इंस्ट्रक्शन वगैरह आप आगे बढ़ सकते हैं। तो कुछ ऐसा आपके पास पेपर आएगा GATE का। उससे पहले एक और चीज़ बता देता हूँ कि GATE एक्सेल में आपको पता ही होगा पांच biochemistry, बॉटनी, माइक्रोबायोलॉजी, जूलॉजी, इन सब में आपको कोई दो अटेम्प्ट करने पड़ते हैं और जनरल एप्टीट्यूड केमिस्ट्री कंपलसरी होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इन biochemistry, बॉटनी, माइक्रो के पास एक चेक बॉक्स है, देख रहे हैं आप। तो इसमें आपको मान लीजिए माइक्रोबायोलॉजी और biochemistry अटेम्प्ट करना है तो आप यहाँ पे टिक कर सकते हैं। जो भी आपको इन सब सब्जेक्ट्स में जो भी आपको सब्जेक्ट अटेम्प्ट करना है आप यहाँ से टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। चलिए बात करते हैं आप क्वेश्चंस के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबसे पहले कि ये किस टाइप का क्वेश्चन है। तो सबसे पहले इन्होंने या खुद क्वेश्चन टाइप ऑलरेडी मेंशन है, ये क्वेश्चन जो है M S M C Q type का क्वेश्चन है। तो यहीं पे मेंशन रहेगा कि एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन है, एमएसक्यू टाइप का क्वेश्चन है कि एनएटी टाइप का क्वेश्चन है। और इसमें देख सकते हैं एमसीक्यू में आपके पास सर्कुलर बटन होंगे और यहाँ पे आप मार्क्स भी देख सकते हैं कि करेक्ट मार्क्स वन मिलेगा, रॉन्ग मार्क्स वन बाई थ्री यानी पॉइंट थ्री थ्री। इसमें निगेटिव मार्किंग, तो तीन जगह से आप पहचान सकते हैं ये किस टाइप क्वेश्चन है। पहला एमसीक्यू, दूसरा किस टाइप का ऑप्शन है, आप यहीं से समझ जाएंगे, आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। और यहाँ से मार्क्स है। अब एक एमएसक्यू का भी क्वेश्चन देख लेते हैं। हाँ, अब देखिए तीसरे क्वेश्चन पे आए तो यहाँ पे इन्होंने लिखा ही हुआ है एमएसक्यू, और देख सकते हैं सर्कुलर बटन सब स्क्वायर ब्रैकेट्स में चेंज हो गए। और यहाँ देख सकते हैं निगेटिव मार्किंग जीरो हो गई और करेक्ट जीरो हो गई। अब देख लेते हैं न्यूमेरिकल टाइप का आंसर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे न्यूमेरिकल टाइप भी इन्होंने एनओटी मेंशन कर रखा है। ऑप्शन की जगह एक आपके पास फिल इन द ब्लैंक्स आ गया और आप इन कीपैड्स का यूज करके इसको फिल कर सकते हैं, या तो यहाँ से फिल कर लीजिए या फिर अपने कीपैड का यूज करके यहाँ से फिल कर दीजिए। हो आपकी होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मैंने क्लियर कर दिया होगा कि M S, M C Q, M S Q, N A T में क्या डिफरेंस है, कैसे इनको पेपर के दौरान पहचानना है। एक बार फिर मैं बता देता हूँ, एमसीक्यू का मतलब है चार में से सिर्फ एक ऑप्शन करेक्ट होगा और इसमें आपको कोई निगेटिव मार्किंग होगी, लाइक अगर आपने गलत किया तो उसमें निगेटिव मार्किंग मिलेगी।
MSQ में इसमें एक, एक या एक से ज़्यादा ऑप्शन करेक्ट हो सकते हैं, इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, लेकिन कोई पार्शियल मार्किंग भी नहीं होगी। जितने ऑप्शन करेक्ट है उतने आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, तभी आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। और एनटी में जो आंसर आया आपको उसको फिल करना पड़ेगा। MSQ और एनटी में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। पहचानने का तरीका बहुत सिंपल है, वो खुद यहाँ पे मेंशन कर देंगे क्वेश्चन टाइप क्या क्या है, या फिर जो ऑप्शन है MSQ में सर्कुलर बटन्स होंगे, MSQ में स्क्वायर बटन्स होंगे, और नेट टाइप के क्वेश्चन में डायरेक्ट एक फिल इन द ब्लैंक्स आ जाएंगे। होप कि आपको क्लियर हो गया होगा तीनों क्वेश्चन के बारे में डिफरेंसेस। अगर आप इसके बाद भी कोई कंफ्यूजन है तो जरूर बताइएगा हमें कमेंट सेक्शन में। Thank you and bye bye.